हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे and welcome back to my YouTube channel fashionfox. तो ये मेरा Tuesday vlog है एंड मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ full day vlog. तो आज मॉर्निंग में मैं सबसे पहले नहा धो के पूजा करी हूँ। मतलब मॉर्निंग में तो मैं आरू का जो रूटीन रहता है वो करके कंप्लीट करके आज सुबह से स्टार्ट नहीं करी थी, तो उसको भेजने के बाद चाय वगैरह पी ली थी। उसके बाद मैं ना पूजा कर रही थी, क्योंकि होता क्या है Tuesday को थोड़ा लंबा वाला पूजा हो जाता है और मतलब अगर मैं पूजा नहीं करती हूँ तो Tuesday, थर्सडे एंड सैटरडे ये तीन दिन कोशिश करती हूँ कि मैं पूजा कर लूँ। तो पूजा पाठ करने के बाद मैं फटाफट से आई किचन में। टाइम हो गया था बारह, साढ़े बारह बज गया था। हम लोग मतलब फटाफट से करके सबसे पहले मैं ना करने लगी अपने मेन काम, क्योंकि ये गाजर का हलवा मेरा बहुत दिनों से पेंडिंग चल रहा था। मतलब ला के फ्रीजर में डाल दी थी, बट मैं सोची कि नहीं फाइनली बना लिया जाए, क्योंकि गाजर का समय है, अभी मौसम है, चला जाएगा, फिर ये जूसी वाला गाजर तो मिलेगा नहीं। तो मैंने सोचा चलो फटाफट से सबको अच्छे से ग्रेट कर देती हूँ। उसके बाद इसको बहुत टाइम लगता है, मैं तो काफ़ी टाइम लेके बनाती हूँ, क्योंकि गाजर का हलवा जब बढ़िया से बनाइए ना फ्राई वगैरह करके तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं कोशिश वही करती हूँ कि काफ़ी समय लूँ और काफ़ी चीज़ें डालूँ, जिससे क्या होता है गाजर का हलवा टेस्टी बनता है। तो सारा गाजर और दो तीन इसमें मैं बीट भी कर दी हूँ, क्योंकि बीट से ना बहुत अच्छा हेल्दी हो जाता है, ज़्यादा ही टेस्ट आता है। मुझे ऐसा बहुत पसंद है, गाजर के साथ बीट मिला के मैं हमेशा हलवा बनाती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और तो सबको अच्छे से ग्रेट करने के बाद ना मैं सबको क्या कर रही हूँ ना अच्छे से निचोड़ ले रही हूँ, क्योंकि जो भी जूस निकलेगा ना वो मैं आरू के लिए रख देती हूँ। और ऐसे भी अगर आप इसको डालेंगे ना चूल्हे पे चढ़ाएंगे तो ऐसे ही बहुत ज़्यादा पानी ये छोड़ने लगता है। तो उसमें से जो एक्स्ट्रा पानी था वो मैं निकाल के साइड कर दे रही हूँ, ताकि आरू आए तो उसको मैं पिला सकूँ। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई चढ़ाई और फटाफट से इसमें पाँच छः चम्मच ना घी डाल रही थी भर भर के। तो घी से क्या होता है, डालने से वो अच्छे से फ्राई होगा। और ये वाला कढ़ाई तो मैं सोच के डाली थी, मतलब चढ़ाई थी कि हाँ इसमें बन जाएगा, बट ये थोड़ा छोटा पड़ गया था कि मुझे अंदाज़ नहीं मिल पाया कि हाँ ये बड़ा हो गया छोटा होगा। तो गाजर को सब डाल के अच्छे से फ्राई करना स्टार्ट करी थी। काफ़ी टाइम फ्राई की थी, आई आई थिंक आधा घंटा तो करी ही होंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा था तो अच्छे से चलाने में मुझे नहीं बन रहा था। तो फ्राई कर रही थी तो उसी समय मुझे लगा कि नहीं यार ये थोड़ा छोटा कढ़ाई मैं गलती से चढ़ा दी हूँ। फिर मैं इसको ना दूसरे बर्तन में डाल दी थी, दूसरे कढ़ाई में डाल दी थी। और साथ ही साथ झाड़ू भी लगाई थी, मेरी हेल्पर झाड़ू लगाई थी, बट मुझे लगा था नहीं गंदा लग रहा है, अच्छे से नहीं लगाई थी। तो मैं सोची चलो मैं खुद से भी एक बार लगा लेती हूँ। मैं ये काम हमेशा करती हूँ और साथ ही साथ मैं अपने फैमिली लोग से बात भी करती रहती हूँ, फ्रेंड भी फ़ोन करती हूँ। मैं कितना इग्नोर करूँ किसी को, अच्छा नहीं लगता। फैमिली को तो बात करना ही है, अगर आप एक दिन नहीं करेंगे तो सारे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, जिन लोगों से आप डेली रूटीन में बात करती हैं तो।
तो यहाँ पे मैं बाहर में चढ़ा चढ़ा दी कह रही हूँ। बाहर में मैं रखी थी गेहूँ जो मेरा घर से आता है, मैं उसको धोई थी। और उसको धोने के बाद ना सुखाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि सुखाने में ही आपको दो से तीन दिन तो लग ही जाते हैं। तो आज मैं बाहर में इसको अच्छे से डाल दिए, लास्ट दिन था, ताकि मैं इसको अच्छे से एक बार अच्छे से दिखा दूँ धूप। उसके बाद इसको फटक वगैरह, फटक के, चुन के साफ़ करके ना इसको फिर पिसवाना होता है। तो मैं बाहर में डाल दी थी, अनूप जी भी घर पे ही थे क्योंकि उनका नाइट शिफ्ट चल रहा है अभी तो घर पे आराम कर रहे हैं। और ये देखिए मेरा गेहूँ बिल्कुल भी सूख के एकदम मस्त हो गया है। एंड उसके बाद ही मेरा प्लांट्स तो अब बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। मैं सोची चलो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि मेरा जो गार्डन है छोटा सा कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा था। तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि आप अपने गार्डन का अच्छे से एक टूर कराइए। तो मैं बहुत जल्दी ये वीडियो लेके आने वाली हूँ। अभी बहुत सारे प्लांट्स भी मेरे मतलब बहुत अच्छे अच्छे प्लांट्स लगे हुए हैं तो वीडियो अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे मैं वही सब दिखा रही थी आपको और उसके बाद फटाफट से क्या करी, मेरी जो हेल्पर है वो बोली कि मैं फटक दूँगी। तो यहाँ पे मैं अंदर आ गई क्योंकि बाहर में ज़्यादा धूप था नहीं और धूप ख़त्म होने वाला था तो मैं सोची चलो इसको बाहर से बाहर साफ़ कर दिया जाएगा, अंदर नहीं लाना है। तो यहाँ पे मैं झाड़ू लगाई थी, वो मैं फिर से स्टार्ट कर दी। यहाँ पे फटाफट से मेरा टेबल है जिस पे मैं रखती हूँ अपनी सारी चीज़ें, जो भी मेरा बचा खुचा रहता है, फ्रूट्स रहता है, पानी का बॉटल रहता है, ये सब रखती हूँ यहाँ पे, तो वो भी क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और यहाँ पे मेरी हेल्पर धीरे धीरे करके वो सब साफ़ करती है, वो एक साइड रखती है, फटकती है, तो मैं उसको क्या करती हूँ, बैठ के साफ़ कर देती हूँ। उसमें बहुत सारा चीज़ होता है जिसको चुन चुन के निकालना होता है, तो वो डाल रही थी डब्बे में। और मैं मैं बैठ मैं बैठूँगी तो उसको प्लेट में लूँगी और फिर उसको साफ़ करके दूसरे में कर दूँगी। तो वो कर रही थी बाहर, उसको करने के बाद ही मैं करूँगी। और इधर आरू स्कूल से आ गई थी और वो लगी ड्राइंग करने, क्योंकि बच्चों को तो बस ड्राइंग, डांस ये सब अच्छा लगता है। मेरी बेटी को तो ये सब बहुत ज़्यादा पसंद है। इसका मतलब मैं मैं देखती हूँ ये पैशन इसके अंदर डांसिंग का एंड कलर करने का बहुत ज़्यादा है। तो इधर मेरा हलवा भी चढ़ा हुआ था, धीरे धीरे उसको मैं क्या कर रही थी, चलाती जा रही थी, फ्राई भी कर रही थी। तो अच्छे से फ्राई हो गया था, तो मुझे लगा कि अब मुझे इसमें दूध डाल देना चाहिए। तो ये देखिए मैं दूसरे कढ़ाई में इसको डाल दी थी, क्योंकि वो कढ़ाई में ना अच्छे से मेरे फ्राई ही नहीं कर पा रही थी। तो इधर मैं इसको कढ़ाई में डाल चुकी हूँ एंड अब ना लम लास्ट वाला जो होता है ना वो हो गया था, मतलब अब फ्राई होने का जो काम था वो ख़त्म हो गया था। अब मैं इसमें डालने वाली थी दूध, जो मैं घर से यूज़ करती हूँ, घर में जो गाय के दूध लेती हूँ वो भी मैं थोड़ा सा पहले डाली थी। और उसके बाद मैं यहाँ से अमूल का जो दूध होता है ना वो पैकेट वाला वो मंगवा के डाली थी। इससे क्या काफ़ी अच्छा मतलब खोया जैसा बन जाता है। और एक किलो मैं डाल दी थी और पहले भी लगता है आधा या एक किलो घर वाला दूध भी डाल दी थी, तो दोनों मिला के काफ़ी सारा दूध हो गया था। तो मेरा गाजर का हलवा काफ़ी अच्छा टेस्टी बना था। अब मैं इसको डाल दी हूँ, इसको ढकूँगी मैं बिल्कुल भी नहीं, बस तेज़ आंच करके कभी सिम करके इसको चलाती रहूँगी ताकि ये सूख जाए। और इसमें मैं डालती हूँ ढेर सारा ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैं काजू, किशमिश, बादाम और थोड़ा सा आप चाहे तो अखरोट भी डाल सकते हैं, तो बट मैं इतना ही डाली और आधा चम्मच डाल दूँ यहाँ पे इलायची पाउडर।
और इसमें वो अच्छे से पिस गया है, उसको पीस के मैं साइड रख दी हूँ। एंड मैं यहाँ पे देखिए उबाल आने लगा था मेरा दूध में। और ये देखिए मैं अच्छे से एकदम पाउडर बना देती हूँ, खड़ा खड़ा भी रहता है, थोड़ा पाउडर भी हो जाता है। उसको क्या करूँगी, अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी। होता क्या, उसको डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और गाजर का हलवा जितना भी बजट में आप बनाओ ना उतना अच्छा लगेगा। जैसे आप घी डालिए, मक्खन डालिए, सारा ड्राई फ्रूट्स डालिए, ढेर सारा दूध डालिए, तो काफ़ी बजट में बनने वाला ये हलवा है। आपका ऐसा आटा जैसा नहीं है कि आप थोड़ा सा घी ज़्यादा डाल देंगे तो आपका काम बन जाएगा। तो यहाँ पे मैं देखिए, मैं जो मलाई जमा करके रखती हूँ वो भी मैं बड़े वाले चम्मच से ढेर सारा डाल रही थी, ताकि मेरा जो घी है ना वो निकल जाए उससे और आपका जो हलवा है एकदम थिक बने। तो बस चार पाँच चम्मच डालने के बाद काफ़ी सारा डाल दी थी। उसके बाद मैं इसको साइड रख दी और उसके बाद मैं उसको खूब चलाई हूँ, खूब चलाई हूँ। लास्ट में मैं इसमें डाली थी I think ये आधा किलो नहीं तो हाँ चार सौ ग्राम मैं इसमें चीनी ज़रूर डाल दी हूँ। बहुत ज़्यादा मीठा मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है। तो लास्ट में आपको दिखा रही हूँ कि बनने के बाद कुछ इस तरह से मेरा हलवा बन के निकला और बहुत ही ज़्यादा यम्मी एंड टेस्टी बना था। हस्बैंड को तो तुरंत गर्मा गर्म दी थी, वो खा के बोले बहुत अच्छा बना है। तो इसमें मैं थोड़ा सा ऊपर से भी डाली थी कट करके सारा ड्राई फ्रूट्स एंड मैं इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए साइड में रख दूँगी। और यहाँ पे फटाफट से मैं ना पूरी बनाने लगी थी। पूरी बनाने, क्योंकि कभी कभी ना चावल खाने का मन नहीं करता तो कभी कभी हम लोग स्किप करते हैं। ठंडी में तो बहुत ज़्यादा ही स्किप करती हूँ चावल। और यहाँ पे मैं पूरी बना रही हूँ और हम लोग बैठ के खाना खाएँगे और अभी तो आरू है नहीं घर पे, तो फटाफट से मैं बनाती हूँ और उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ।
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
A minute, another.
तो यहाँ पे मैं चढ़ा रही हूँ चाय और चाय चढ़ाने के बाद मैं बैठ के आराम से चाय पीऊँगी कि हमारा ना मतलब खाना नाश्ता जो भी आप कह सकते हैं एक बार हो गया। और चढ़ाने के बाद आराम से बैठ के चाय पियेंगे और कुछ मूवी वगैरह देखेंगे, क्योंकि होता क्या है ऐसे बहुत कम ही होता है कि हम दोनों साथ में रहते हैं। अगर घर पे अनूप जी रहते हैं तो किसी न किसी का फ़ोन आ जाता है, कभी मीटिंग है, कभी ये है, कभी वो है, कभी किसी से मिलने जाना है, तो बहुत मतलब कम ही हम लोग अपने में खुद में टाइम स्पेंड कर पाते हैं। छोटी सी फैमिली है बट बहुत कम ही साथ में हम लोग टाइम स्पेंड कर पाते हैं। और मेरा चाय बन के यहाँ रेडी हो गया है, बस अब इसको छान के हम लोग बैठ जाएँगे, क्योंकि अभी होता है कि आरू भी रहती नहीं है। आरू रहती है तो ऐसे होता है कि हम लोग किसी ना किसी चीज़ में इंगेज रहते हैं। आपको पता ही है घर तो हमारा इतना लेंदी काम होता है घर में कि वो कभी ख़त्म नहीं होता है और हमेशा चलते रहता है और हमेशा ऐसे ही चलते रहना चाहिए, तभी सब कुछ अच्छा लगता है। और मेरा तो एक्सपीरियंस यही कहता है इतने दिनों में कि जितना ही मतलब अपने घर में बिज़ी रहिए सबसे बेस्ट होता है। अपने घर को देखिए, अपने बच्चे फैमिली को देखिए, वो सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि इसी में सो सुख होता है ना, मुझे तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पे हम लोग चाय पी रहे हैं और एक नई मूवी लगाए थे अनूप जी हॉटस्टार डिज्नी पे, तो उसको हम लोग देख रहे थे। और मुझे मूवी देखना बहुत पसंद है मतलब साथ में बैठ के। और कभी-कभी लेट नाइट पहले मूवी देखते थे, बट अब लेट नाइट वाला ना सिस्टम एकदम मेरे घर में ख़त्म हो गया है, क्योंकि आरू का स्कूल हो जाता है और कभी-कभी छुट्टी भी होता है, तो पर हम लोग इतने थके होते हैं अपने अपने रूटीन से कि हम लोग एकदम सो जाते हैं कि नहीं, रात में जग के मूवी देखना बड़ा मुश्किल है मेरे लिए। बहुत लोग बोलते हैं लोग रात में जग के मूवी देखे तो सुबह में दस बजे उठे थे, तो ऐसा मेरे साथ हो ही नहीं सकता। दस बजे तो पॉसिबल ही नहीं है कि मैं उठूँ, क्योंकि मेरे घर में सब काम ऐसा सा होता है ना, टाइम ही होता है, पानी भी आना होता है सुबह में नौ साढ़े नौ, नौ बजे तक कभी कभी आ जाता है, कभी साढ़े आठ में आ जाता है। तो अगर मैं सोई रह जाऊँगी ना तो बहुत चीज़ का लॉस हो जाता है। मॉर्निंग में कितने लोग कहते हैं कि मैं उठी थी दस बजे, साढ़े दस बजे, ग्यारह बजे, तो मेरे अगर साढ़े दस बजे ग्यारह बजे मेरे तो दूध वाला चला जाएगा, गेट बिना गेट खोले हुए चला जाएगा, क्योंकि मॉर्निंग में गेट अगर मैं नहीं खोलूँगी तो दूध वाला अंदर ही नहीं आएगा, बाहर से वो आवाज़ देते देते चला जाएगा, घर के अंदर पता भी नहीं चलता। तो यहाँ पे मैं ना चढ़ा रही थी, मतलब बना रही थी धनिया पत्ता का चटनी, तो मैं फटाफट से धनिया पत्ता का चटनी पीस रही थी और आलू गोभी की सब्ज़ी भी साथ साथ बना रही थी, क्योंकि वो मतलब बनाना तो होता ही है, अगर ये बन जाता है तो रात भी, भी मैं निश्चिंत हो जाती हूँ। सुबह का सब्ज़ी रात में भी चला जाता है, साथ में कुछ थोड़ा बहुत सैलड वगैरह काट दी, हो गया, मज़ेदार लगता है खाने में, सिंपल कभी कभी बहुत अच्छा लगता है। कभी कभी तो मैं भुजिया रोटी और सैलड काटती हूँ, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। उस दिन मैं देखती हूँ घर में सारे लोग बड़े अच्छे से खा रहे, भाई ज़्यादा ही रोटी खाते हैं। और अगर मैं बढ़िया से एकदम बना दूँ शाही पनीर और जो रोटी, तो वो रोटी तीन से दो ही हो जाती है सबकी। तो पता नहीं ऐसा क्यों होता है, मेरे साथ होता है, I think आपके साथ नहीं होता होगा, बट हो जाता है।
तो यहाँ पे मेरा सब्ज़ी बन के रेडी हो गया आलू गोभी का और मैं ना आलू गोभी का सब्ज़ी खाना नहीं चाहती, बहुत ज़्यादा खा खा के एकदम बोर हो चुकी हूँ। आप लोग भी हो गए होंगे, लेकिन आज के सब्ज़ी बहुत अच्छा बना था। तो लास्ट में मैं इसमें गरम मसाला डाल के इसको उतार दूँगी क्योंकि ये हो चुका है बिल्कुल। अब मैं इस तरह से मसाला रखती हूँ अपना सारा। अभी सिर्फ इसमें जीरा पाउडर नहीं है क्योंकि जीरा पाउडर मेरा ख़त्म हो गया है, तो मैं उसको क्या कर रही हूँ अभी सिलपट्टे पे पीस के बना रही हूँ। तो बस वो आएगा वो भी डाल दूँगी, तो वो सारा जो कटोरी छोटा छोटा है वो भर चुका है। और यहाँ पे मैं चावल चढ़ा रही हूँ, आरू का आने का टाइम हो जाता है साढ़े तीन चार बजे, तो मैं चावल उसी समय चढ़ाती हूँ क्योंकि बिल्कुल गर्म रहता है, वो आती है तो खाती है, और वो आती है तो दस मिनट बीस मिनट रेस्ट ही करती है, उसके बाद ही खाना खाती है। तो इसलिए मैं साढ़े तीन में ही चढ़ाती हूँ ताकि उसके आते रेस्ट करते मेरा चावल बन के रेडी हो जाए। तो यहाँ पे मैं अपना दिन का रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ एंड आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होता है। और अगर मैं ये भी कहना चाहती हूँ, अगर आप लोग वीडियो देखते हैं और जिन लोगों ने अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यहाँ पे आरू आ गई है तो उसका कपड़ा वगैरह चेंज करके वो उसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दी, क्योंकि आज आरू का पिकनिक था और पिकनिक में काफ़ी खेली थी तो काफ़ी थक गई थी और बोल रही थी माँ बहुत ज़्यादा गर्मी लग रहा था स्वेटर की वजह से। तो मैं बोली कोई बात नहीं, अब से दो स्वेटर नहीं एक ही स्वेटर पहना के तुमको भेजेंगे, क्योंकि होता क्या अभी ठंडी थोड़ा कम गया है, बहुत ज़्यादा ही कम गया है, ठंड उतना है नहीं, तो अभी धूप काफ़ी तेज़ वाला है तो बाहर बैठा भी नहीं जाता। तो इसको मैं यहाँ पे चल लगी फटाफट से खाना खिलाने, क्योंकि इसको खुद से भी नहीं खाती है अभी, तो मैं ही खिलाती हूँ उसको। और मतलब अगर मैं कह दूँ कभी कभी कि हाँ वो खुद से खा लो तो उसको तो पर्वत हो जाता है इसके लिए, तो इसको मैं खिलाती हूँ। और कभी कभी इसके पसंद का कोई चीज़ बन गया जैसे इडली, ये बहुत पसंद करती है तो ये खुद से खा लेगी। तो इस कुछ इस तरह से मैं दिन भर अपना टाइम स्पेंड करती हूँ। और इसके बाद माँ बेटी दोनों थक गए तो यहीं पे मैं सो रही थी, आरू देख रही थी फ्रोज़न मूवी, तो मैं उसको देखने दे रही थी, मैं उसके बगल में लेट गई ताकि मैं भी कुछ देर रेस्ट कर सकूँ, क्योंकि यही टाइम मिलता है कि मैं कुछ देर रेस्ट कर सकूँ। और अनूप जी नहीं है, वो चले गए हैं ऑफिस कुछ काम से, तो वो अभी गए हुए, तो मेरे लिए घर में एकदम कोई नहीं होता, तो मैं गेट आराम से लगा देती हूँ, मैं आराम से लेटती हूँ आरू के साथ, और कोई होता नहीं है डिस्टर्ब करने वाला, हेल्पर भी चली जाती है, तो मैं आराम से लेट के माँ बेटी बातें करते हैं और अपने अपने प्रॉब्लम दोनों एक दूसरे के साथ शेयर करते रहते हैं, हम लोग का यही चलते रहता है। तो अभी मैं कुछ देर रेस्ट करूँगी और उसके बाद मैं कहीं जाने वाली हूँ, आज वहाँ जाऊँगी। ये देखिए मैं पहुँच गई हूँ। शाम में छः बजे भाभी कॉल करी थी, मेरी जो पड़ोसन है मैं उनके यहाँ गई थी, उनके किचन में बैठी हुई थी, उनका किचन ही बहुत बड़ा है, काफ़ी रूम जैसा है, तो यहाँ आप सो भी सकती, इतना बड़ा जगह है। तो इनका भी क्वार्टर ही है, तो मैं यहाँ आई थी, इनके साथ कहीं और जाना था, तो मैं वहाँ क्या वहाँ का व्यू आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगी क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं, मैं किसी को दिखाना नहीं चाहती कि मैं वीडियोज़ बनाती हूँ। तो बस वहाँ से आने के बाद फटाफट से रात में मैं लगी रोटी बनाने, क्योंकि अनूप जी का दस बजे से ड्यूटी था, तो आज उनके लिए भी रोटी बनाना था। मैं मैं अगर खुद के लिए होती तो मैं गाजर का हलवा खाती या दूध एक गिलास पीती सो जाती, बट हस्बैंड को जाना होता है, काफ़ी काम होता है, तो खाना पीना भी अच्छे से खाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो आई फटाफट से सब्ज़ी सुबह का था आलू गोभी का, उसको गर्म कर रही थी, यहाँ फटाफट से रोटी बनाई।
और इनको रोटी बना के दे दी और ये साथ में हलवा गर्म करके। तो ये फटाफट से खा के चले गए। बहुत मतलब कम ही टाइम लगा मुझे बनाने में क्योंकि मेरा सब कुछ ऑलमोस्ट डन था। मैं रोटी का आटा गूंद के गई थी। मुझे पता था कि मैं जब बैठती हूँ बातें करने तो हम लोग सब लोग ऐसे ही हैं। एक से दो दो से तीन तीन से चार कब बज जाता है, घंटा हो निकल जाता है, किसी को पता नहीं चलता। तो मैं एक तरफ़ सब्ज़ी भी गर्म कर रही थी, दूसरी तरफ़ रोटी भी बनाई जा रही थी और हलवा को फ्रिज से निकाल के बाहर रख दी थी ताकि वो थोड़ा नॉर्मल हो जाए तो उसको गर्म करना थोड़ा आसान हो जाता है। ऐसे कब डायरेक्ट चढ़ाएँगे गैस पे तो वो सूखा सूखा इतना ज़्यादा होता है कि वो सारा चल के एकदम एकदम बेकार हो जाता है। तो मैं उनके लिए रोटी निकाली, फटाफट से उसमें घी लगा दे रही थी क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लगता है। घी लगा रोटी ज़्यादा अच्छे से खाने में मज़ा आता है, बट ऐसे सूखा सूखा अच्छा भी नहीं लगता। तो मैं तीनों रोटी को ऐसे ही हाथ से ही मतलब वहाँ पे लगा दी, तवे पे बहुत लोग तवे पे रखते हैं घी को उस वक्त गरम गरम लगाते हैं। मैं भी वैसे ही करती हूँ, बट अभी मैं शॉर्टकट में थोड़ा चल रही थी। तो यहाँ पे हलवा भी गर्म हो गया, सब्ज़ी भी गर्म हो गया, रोटी भी गर्म गर्म बना के अपने हस्बैंड को दे दूँगी, वो खाएँगे। और वो निकलने वाले होते हैं, जब वो उनका दस बजे का ड्यूटी होता है, वो नौ बजे से ही रेडी हो जाते हैं कि हाँ आपको निकलना है निकलना है भाई। तो ये खाना खा रहे हैं, आप टाइम देखिए, मेरा घर में हो रहा है साढ़े नौ, ये पौने दस तक तो एकदम पक्का ही निकल जाएँगे। क्योंकि टाइमिंग एकदम सेम मतलब ज़्यादा लेट नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, वो सारा जो रूल रेगुलेशन होता है आपको पता ही है, अपनी वाइफ लोग के लिए होता है, इतना लेट हो जाता है, लेट कर देती हो ऐसे वैसे बहुत ज़्यादा ये करने लगते हैं। तो मैं एकदम टाइम से बना के देती हूँ, भाई कोई भी शिकवा शिकायत ना रखो भाई कि लेट कर देती हूँ मैं। और मुझे पसंद नहीं है सुनना ये सब फालतू की चीज़ें, क्योंकि मैं एकदम टाइम पे सब कुछ करने वाली हूँ। मुझे ज़रा भी पसंद नहीं है कि मुझे कोई बोले कि हाँ टाइम से बना के दो। मुझे एक से दो बार अगर कोई बोल देता है तो मैं इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखती हूँ कि ये काम मैं दोबारा नहीं करूँ। तो यहाँ पे बॉटल में पानी भर के और अनूप जी खा लिए, वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो यहाँ बॉटल रखी थी, यहाँ पे जो आटा बच गया था उसको मैं कटोरी में रख के साइड कर दी थी ताकि मैं उसको फ्रीज़र में डाल सकूँ। और ये मेरे हस्बैंड निकल गए अपने ड्यूटी के लिए। बड़ा ये वाला टाइम में बड़ा बहुत ख़राब लगता है। एक तो सर्दी का मौसम है, ऊपर से हस्बैंड चले जाते हैं रात में अकेले, मुझे बहुत डर भी लगता है, बट मैं क्या करूँ, जाना ही है। तो रात में काफ़ी सर्दी बढ़ जाती है। अब पता है अपर कास्ट माइंस में आपको पता है कितना ठंडा होता है। तो ये कार में एक कंबल रख लेते हैं कि बहुत ज़्यादा ठंडा लगाना तो मैं बैठ के थोड़ा देर आराम से गर्म कर लूँगा, नहीं तो ऐसे खुले आसमान के नीचे तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा ठंडा लगता होगा। तो यहाँ पे फटाफट से गेट के पास मैं खड़ी थी ताकि ये जाएँ और मैं ताला लगा सकूँ, क्योंकि इनके जाने के बाद ना मुझे अकेले बाहर जाने में भी डर लगता है। तो मैं गेट में लॉक करके अंदर आई, फटाफट से अपना ये वाला गेट लगाती हूँ। अनूप के जाने के पहले ही सब काम मैं कर लेती हूँ कि वो जाएँ उससे पहले मैं गेट लगा लूँ। तो फटाफट से मैं अंदर आई और गेट का ताला खोली थी। अनूप जी गाड़ी को अपना बैक करके वो बस निकल गए और मैं अपना अंदर चली आई। और दिन भर का सारा काम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। full day vlog है, ऐसा नहीं कि मैं आज आ, दो पार्ट में करके दिखा रही हूँ, नहीं ये full day vlog है। और I hope आपको ये मेरा full day vlog पसंद आएगा। मुझे तो बहुत ज़्यादा मतलब ये लगता है, हेक्टिक लगता है फुल डे ये नाइट शिफ्ट वाला ड्यूटी, क्योंकि रात में मैं ठीक से सो नहीं पाती, डर लगता है, बार बार नींद खुल जाती है। बट फिर भी किसी तरह से मैं मैनेज करती हूँ। फिर भी सुबह उठ के आरू को मुझे भेजना भी होता है, तो ये सबसे टफेस्ट वाला काम होता है कि रात में अच्छे से सो नहीं, सुबह उठ के आरू को भेजना होता है।
तो बस पहला वाला गेट लगा ली, ये दूसरा गेट लगा ली, आरू तो सो गई थी। इसको फटाफट से मैं उठा के अपने रूम में शिफ्ट करी थी ताकि चलो भाई मैं इसको वहाँ कर देती हूँ, फिर बाकी काम करके अपना फिर मैं भी सोऊँगी। तो बहुत ज़्यादा बड़ा आज का व्लॉग हो गया है तो प्लीज़ आप ये मत सोचना कि अरे इतना बड़ा व्लॉग दी, क्योंकि मैं आज चाह रही थी मैं full day का व्लॉग आपके साथ शेयर करूँ। तो आई होप आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड कमेंट के थ्रू मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरा आज का व्लॉग कैसा लगा। एंड यहाँ पे फटाफट से मैं आरू को सुला रही थी और इसका एक दो ड्रेस गंदा हो गया था, उसको धोई थी तो उसको फिर से आयरन करना हो जाता है। जैसे मैं दो शर्ट रखती हूँ बट जो कहते हैं ना नीचे वाला जो स्कर्ट होता है वह मैं मैं एक ही रखी हूँ तो वो जल्दी पता नहीं चलता गंदा होता है बट शर्ट तो पता चल जाता है, बिल्कुल गंदा हो जाता है। मैं फटाफट से मतलब उसको क्या कर रही हूँ, प्रेस करके साइड रखूँगी एंड उसको करके कंप्लीट हो जाता है मेरा काम, क्योंकि अभी आरू का रूटीन भी सरियाना होता है तो सारा कुछ अरेंज करके रखती हूँ। सुबह में कोई ताम झाम नहीं हो भाई, मैं बस आरू पे ही फोकस कर सकूँ। तो चलिए इस व्लॉग को मैं ये एंड कर रही हूँ। आई होप आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया होगा। तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिएगा। एंड थोड़ा सा व्लॉग अभी और है बट आप इंजॉय कीजिए एंड देखिए।
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. I've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow mo, always in a slow mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.